मतलब कि क्या बताएं आपको इसके सेकंड सीजन के बारे में, थोड़ा सा भी इंफॉर्मेशन दे दिए ना तो बवाल हो जाएगा। और हमसे पहले भी बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इसका मिर्जापुर टू का रिव्यू कर दिया, हम थोड़े लेट हो गए तो क्या हुआ, आए हैं तो कुछ करके ही जाएंगे। सच कहूँ यार, ये वाला एक्शन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया इस सीरीज के अंदर। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ मिर्जापुर वेब सीरीज के सेकंड सीजन के बारे में। टोटल इसके अंदर दस एपिसोड है। देखो इसके सेकंड सीजन का इंतजार जितना लोगों को चुनाव के रिजल्ट का नहीं होता, उससे ज्यादा इस सीरीज के इसके सेकंड सीजन का इंतजार था। और वैसे देखा जाए हो भी क्यों ना यार, भारत के सबसे बड़े जो लोकसभा की जो सीटें हैं उत्तर प्रदेश, उससे रिलेटेड जो ये सीरीज थी। देखो यार इस बात का कोई मतलब तो नहीं बनता, बट लगा कि यार बोल देना चाहिए तो बोल दिया मैंने। जहां पर फर्स्ट सीजन खत्म होता है वहीं से इसके सेकंड सीजन की शुरुआत होती है। मुन्ना त्रिपाठी बेड पर लेटा हुआ है, उसको गोलियां लगी हुई हैं, और गुड्डू पंडित वो भी बेड पर लेटा हुआ है। दोनों की हालत है इसमें बहुत ज्यादा खराब दिखाई गई शुरुआत में ही। गुड्डू पंडित और गोलू दोनों अपना बदला लेना चाहते हैं, लेकिन बदला लेने से पहले ये अपने आप को ताकतवर बनाना चाहते हैं, अपना दबदबा बनाना चाहते हैं, इसलिए अपना नाम करना शुरू करते हैं, लोगों से व्यापार करना शुरू करते हैं ये। अब रही बात बदले की, देखो यार इस सीजन में वो बदला ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे, देखो इसके लिए तो आप लोगों को ये सीरीज देखनी पड़ेगी। मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि इस सीरीज में क्या अच्छाई है और क्या बुराई। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अच्छी चीजों से यार, शुरुआत तो अच्छी बातों से होनी चाहिए। देखो इस सीरीज में मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी कि इसमें कुछ अच्छी डिसेंट कहानी हमें देखने को मिल जाती है, जहां पर हमें इस फर्स्ट सीजन में देखने को नहीं मिलती थी एज कंपेयर टू इसके सेकंड सीजन से करें तो। और इसके अंदर जो डायलॉग लिखे गए हैं वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव हैं, ऐसा कुछ कह सकते हो तुम लोग। जहां पर फर्स्ट सीजन में बात करें वहां पर थोड़ा बहुत पॉलिटिकल जो एंगल दिखाया गया था वो थोड़ा बहुत ही था, लेकिन इसके सेकंड सीजन में यहाँ पर हर कोई राजनीति कर रहा है। तो इस सीरीज को देखते वक्त अपने आंख के साथ साथ अपने दिमाग के ढक्कन भी खोल कर देखने होंगे, वरना पता ही नहीं चलेगा कौन किसके साथ है और कौन किसके खिलाफ। इस सीरीज के अंदर नए कैरेक्टर भी डाले गए हैं, दद्दा त्यागी और उनके दो लड़के, दोनों जो हैं वो ट्विंस हैं। देखो ये वाला कॉन्सेप्ट बड़ा जबरदस्त लगा और इनके जरिए हमें बिहार के दर्शन भी करवाए जाते हैं। इस सीरीज की सबसे अच्छी चीज मुझे एक और ये लगी कि इसको सबसे ज्यादा रियलिस्टिक रखने की कोशिश की गई है, जैसा फर्स्ट सीजन में रखा गया था, और ये इस चीज में सक्सेस भी हो पाते हैं। इस बार गुड्डू पंडित की बंदूक कम, गोलू का दिमाग ज्यादा चला है। अब देखो यार इस सीजन में टोटल दस एपिसोड है, तो हर एक एपिसोड की तो बात मैं कर नहीं सकता, इसकी स्टोरी के बारे में बता नहीं सकता। I hope so जितना आप लोगों को बताया उससे आप ये समझ पाओ कि जो आपने एक्सपेक्ट किया था इसके सेकंड सीजन में वो आप लोगों को मिलने वाला है, या मैं कहूँ उससे ज्यादा कुछ मिलने वाला है। इस सीजन के अंदर डायलॉग बहुत ज्यादा अच्छे हैं जैसे मैंने कहा, लेकिन वो आप लोगों को अकेले में सुनने पड़ेंगे। हाँ, ऐसे सुनने के बाद आप लोगों को हंसी भी जरूर आने वाली है। तो अब कमियों की बात कर लेते हैं। देखो कमी इसमें के अंदर मुझे ये लगी कि इसके जो दस एपिसोड हैं वो कुछ ज़्यादा ही लंबे खींचे गए हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो दस एपिसोड को कम किया जा सकता था, इन दस एपिसोड में कुछ और भी ज़्यादा दिखाया जा सकता था, बट मुझे लगता है कि इसके मेकर्स ने कंजूसी की है, इस चीज़ को ज़्यादा लंबा खींचकर बाकी जो कंटेंट बच गया उसको थर्ड सीजन में डाला जाए। दूसरी ये चीज़ कि भाई साहब इसके अंदर लॉजिक यूज मत करना, क्योंकि इसमें जो वक्त की जो है अहमियत बिल्कुल भी नहीं दी गई। ये बात देखो आप लोगों को तब समझ में आएगी जब आप इस सीजन के लास्ट एपिसोड को देखोगे। अब बात कर लेते हैं देखो इसकी परफॉर्मेंस की। परफॉर्मेंस के मामले में इसके हर एक कलाकार ने मैं कहूंगा कि चुम्मेश्वर परफॉर्मेंस दी है। अब ऐसा नहीं है कि इसके सेकंड सीजन के साथ साथ ये पूरी सीरीज खत्म हो गई, ना भाई ना, इसके सेकंड सीजन का ऐसे पॉइंट पे खत्म किया गया आप लोगों को इसके थर्ड सीजन का इंतजार रहेगा। अब देखो जो बात करने वाला हूँ वो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, तो यार देखो आपका अपना ओपिनियन हो सकता है। जिस तरीके से जो भारतीय ओ टी टी प्लेटफॉर्म बाहर आ रहे हैं अपने कंटेंट लेके, जैसे जिसके अंदर सबसे ज्यादा गालियां और सबसे ज्यादा सेक्स दिखाने की कोशिश की जाती है और उसी के द्वारा जो है लोगों को एंटरटेन करने की कोशिश की जाती है, उसमें कहानी तो नामात्र के बराबर होती है। और यार ये सबसे ज्यादा दुखद चीज होती है कि सिर्फ और सिर्फ गाली और सेक्स के भरोसे के ऊपर पूरी सीरीज को अपना हिट कराने का यह फॉर्मूला जो इन लोगों ने पकड़ लिया यार, कितनी ज्यादा गलत बात है। अब देखो यार जो बात बोली वो समझदारों के लिए, अब बाकी लोगों का मैं क्या कर सकता हूँ, तुम तुम जाके सीरीज देख सकते हो। और अब ऐसा फील होने लगा है कि आने वाले टाइम में बहुत कम ऐसी मूवीज जो पंद्रह पंद्रह बीस मिनट की मूवीज होंगी, शायद ही वो ऐसी मूवीज आएंगी जिनके अंदर गाली गलोच नहीं होगा, क्योंकि आजकल बस लोगों ने यही फंडा पकड़ रखा है कि गाली गलोच तो जरूर डालना ही डालना है, उससे जो वेब सीरीज है वो कूल लगने लग जाएगी। अब शायद ये बात सुनकर बहुत सारे लोग मुझे हेट पहुंचाने की कोशिश करेंगे, अरे तुझे क्या पता कंटेंट क्या होता है। देखो यार तुम्हारा दिमाग तुम खुद यूज कर सकते हो, मैंने अपना ओपिनियन आप लोगों को दे दिया है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
想像のその上光の血のけガヤは見とけ。